जक्कराम मानन देविदा ओस्वाच्वे जर्वार गीजे कीडि जगा तो और भर्वाला से पैदल यत्रा करके अंची के हो जह लग रहे हैं बहुत बढ़ी कर दों जा नहीं यह आएं पला में अन्धिर छालगी आंजा पहल लो दस्टाक जिए आरेक नहीं टेहान हुआ इस वेले ऐसे खड़े हैं बिल्कुल पर्ची काउंटर दे कोल जिदो जदो भी तुसी इत्थे मलबा आन लगोगे नवरात्रियां दे विचे स्पैशल ते तीन चार सालना तो ए पर्ची सिस्टम जड़ा शुरू किता गया और लोकां दी सुरख्या दे मत दे नजर शुरू देनिक्स वेरा टीवी देख रहे है सारे दर्शकानू जय माता दी देनिक्स वेरा तो आनू लगा ता नवरात्रयां चे शक्ती बिठांदे दर्शन करवा रहा है आज माता रानी दा 6 मा नवरात्रा और इस दिन मा कात्री आएनी जी दी पूचा किती जन्दि है आज दे दिन थздनू देनिक्स वीरा टीम लग है के जारी है मान नेना देवी मंदीर देज दर्शनाली आउ चल दे आ तो करदी हैं दर्शन माता शीरी नेना देवी दे झाल झाल देनिक्स टिवी ते एस बेले तुसी दर्शन कारे हो माता नैना देवी मंदर देश्वी जिम्मे की तुसी मेरे पिछे देख सकते हो कि कि में शरदालू कतारा विच खड़ेने और मंदिर दे अंदर जा रहें एस बेले जड़े तस्वीर जड़े तुसी हुन टीवी ते वाली है शर्दालू आँचे इनना उलास है क्यों जैकारे लगांदे हो ये पूरे जोशनाल अंदर जा रहे हैं जिहां एस विले तुसी टीवी ते दर्शन का रहे हो माता नेना देवी मंदिर दे केड़ी जगह तो आए तो सी उनना पहली बरी आए ने दूजी बार की में ता लग रहे है आके थे बादिया लग रहे है किन्ना टाइम लगया कर तो चल के थे ता कुझ रहां स्वेरे अठवे चले सी अच्छा लाइन बहुत लंबी है तो हमनों किनी देर होगी लाइन चले लगसम दो टाइगंटे हो गए थकावट आनी होगी थकावट माताजी दरवार चे जाना फेरकादी थकावट है पूरी तरह उल्लास है आँ उल्लास है ताहित है जो मेर नाम हिंदू है और मैं इनना डिस्ट्रिक्स आयों मुझे माताजी के दर्शन करके बहुत ही अच्छ घान नो लगे गए दो टाई गे अटे बबल्गाओंटे है और मैं अ टेड़े गेंटा लग गया जाए प्शं आगे आज चाहां सब्सट्रिक्स आपना अबल्गी है अच्छ आगे अच्छिए नगाए अच्छ आज़ी खिए चल्ड़ी के टाई ब्सक्कारी के देले के ल पता नेना देवि का ये सूपर शक्ति पीठ हमाचल प्रदेश के बिलासपूर में सतित है कि इथियास के संबन्द मेंुस्रब इतना ही कहना है कि यहांके जितने भी शक्ति पीठ है जो माता शती के अंगों से बने हैं, वो 51 शक्ति पीट उन में से ये शक्ति पीट विश्वर्द में प्रसीद है, नैना देवी माता में माता के नैन गिरे हैं, तो इसे नैना देवी माता के नाम से जाना जाता है, जहां तक मंदिर के विशिष्टता की बात है, तो जैसे ही आप मंदिर के आं प्रव का एक पाउन नहीं है और वो आपको यहां नहीं मिलेगा उनके थिक सामने विराजमान है गृणपती जिनके साथ उर्दुम की हनुमान है फिर आगे आएंगे तो यहां पर बाइसेक्शल ट्री है इंगलिश में बोले तो अगर हिंदी में बोले तो द्वीलिंगी है ह कि माइल पर दारी पूस नहीं इसका जो नीचे वाला भाग है वह मेल है उसको दाडी आती है जिसे एडमियों के हमारा जो शरीर है वो ठोड़ा क्हसरा होता है लेडीश का जो औरतों का शरीर 01 को वी हात लगाएंगे तो पत्तों में उसकी बीनता आपको नजर आ है जो कि आपको यहीं मिलेगा इसके अलावा आप दुनिया घूम लें आपको यह नहीं मिलेगा आगे आएंगे तो फिर उसके बाद राम जी का परिवार बैठा है सब्सक्राइब जी का मंदिर है इसके बाद श्वेट वटुक जी है आगे फिर माता का चरण लेकर चरण है लेकर फिर माता जी के अंदर दर्शन करने के लिए लोग जाते हैं परिक्रमा करते वक्त सबसे प्रसम तो भगवान शीव हैं तो हमारे जो शीव हैं इनका नाम है अशुतोष भैरव वस्तुता अशुतोष भैरव का जो इलाका है वो शम्शान माना गया है लेकिन चूंकि जैसे हमने पहले बताया आपको के माता सती की मरित देह के अंग के रूप में माता नैना देवी यहां विराज माना तो जो शीव जी भगवान है वो अशुतोष भैरव है जिनका नाम यहां पर आशुतोष भैरव है वो यहां पर माता के अंग संग विराज माना है परिक्र की देवी है उसे आगे आएंगे तो दाइं तरफ माता का बहुत ही प्राचीन हवन कुंड है इसकी सबसे ज्यादा विशेशता यह है कि अगर हम जैसे घर में हवन पूजा पाठ वगएरा इत्यादी करते हैं तो उसका शेश जो है वह हमें चलते हुए जल में प्रवाहित करन हैं तो यहां पर जो है वो यम को दक्षिन दिशा होने की वज़े से वो दक्षिन दिशा यम की होती है तो यहां तक यहां के रिती रिवाजों की बात है तो यहां पर प्रमुक रूप से प्रति दिन माता के लिए पांच आरतियां होती है रातरी को दस बजे मंदिर बंद ह होता है माता जी शेहन करती हैं सुबह चार बजय माता जी को उठाऊर जाता और मेरे Pew scarf लगा जाता उसके बाद फिर मंदिर बंद आए आदे घंटे के बार पर माता जी को शनाम दिया जाता है उनका शनगार किया जाता है बस्तर नहंते पहनाए जाते हैं और उनको माता को हल्वे का और बर्फी का प्रशार लगाया जाता है दुपैर के वक्त बारा बजे माता को दुपैर का बोजन दिया जाता है जिसमें यहां की लोकल डीश होती है वो मिठा चावल और पांच परकार के विंजन होते हैं फिर बाद में उसको यात्रियों में बाटा जाता शाम के वक्त शाम के नहाने का वक्त होता है तो शाम की आरती भी होती है साड़े शे बजे मंदिर बंद होता है आठ सवा आठ बजे तक माता की आरती इत्यादी करके माता को छोले और लोकल पूरी होती है उसका परशाद लगाया जाता है उसके बाद 6 नारती के वक्त माता की सेज लगाई जाती है जिस पे माता की चुनिया लगाई जाती है तो माता वहाँ विष्राम करती है उस वक्त फुरूट इत्यादी और दूद जो कि शुद देशी गाय का होता है वो माता को चड़ाया जाता है और फिर वापस यात्रियों में बाटूँए यही रोटेशन जो है यह प्रते दिन चलती है यहां से 135 किलो मेटर दूर मा जौला जी का भव्य मंदिर है तो वहां पर दस जोते हैं दस जोतों में से एक जो परमुक्ष जोता है वो माता जौला मुखी की है बाकी जो दो हैं वो नो देवियों के रूप माने गए हैं माता और उनका बड़ा घहरा रिष्टा है जब भी जौला जी माता को यहां नेना देवे मिलने आना होता है तो वह यहां आती है उस वक्त अगर दोपैर के बारा बजे हो या रात के दस बजे हो उसमें कोई अंतर नहीं रहता बहुत ज़्यादा तुफान पढ़ता है अपनी देर अनल लेती हैं और फिर वापस जाती है जाते वक्त वो उनकी जिस पर कृपा है उसके हाथों पर सिर पर कपड़ों पर जहां उनकी इच्छा होगी वह बैठेंगे लेकिन आपको जलने की अनुभूती नहीं होगी आपको सिर्फ यह लगेगा कि एक जोती आके नाकूनों पर फूल पर सिर पर यहां उसकी इच्छा है वो बैठ जाएगे एक बहुत बड़ा चमत का रहा है जब यहां पर उस वक्त आप नॉर्मली खड़े भी नहीं हो सकते बाहर और वहां पर जोला जी के कपार्ट भी बंद कर दिये जाते हैं वहां पता लग जाता है भी बड़ी जो जौला मुकी की है वो आधि है रहे जाती है और बाकी जो नो देवियों के रूप हैं वो एकदम बुच जाते हैं लेकिन जैसे ही माता जौला मुकी यहां से वापस जाती है तो odpowied जो बाता वरण है फिर से वापस उसी ट्रैक पर आ जाता है आपके झाल झाल यहां पे हमने किरपा होई पहले तरबार का गी लगाते थे अब लंगर हाल में लगा रहे हैं पिछले 15 सालों से यहां पे हमने सीक्योर्टी वाइज इंस में जो सुरक्षा इंतरजाम में नौव सेक्टर से बांटा हुआ है हर एक में अलग-अलग इंस्पेक्टर्स हैं जर्नली हमने देखा हैं यहां पर पिछले चार-पांद दिन में रश नहीं था लेकिन आज हमारी एक्सपेक्टेशन के अनुसारी रश है और काफी रश है और इसके इलाबा हमारा जो यहां पर एक्जिट प्लान है और या फिर एंट्री है हम लोग लोगों के रश को देखते हुए अकॉर्डिंग ली एक्शन लेते रहते हैं देनिक्स फिरा दिये खास पेश कश्तो हनु के होजी लगी फीडबैक जरूर देना कैमरा मैन वरिंदर महरा देना अलसरूची मान नैना देवी मंदर कि देखते हैं